हेलो गाइस, मैं सुनीत पवार और आप जुड़ रहे हैं CGS Coaching सेंटर के साथ। हम यहाँ प्रिपरेशन कर रहे हैं फिजिकल एजुकेशन के टीजीटी एंड टीजीटी एग्जामिनेशंस की। गाइस, हमारी लास्ट क्लास थी सर्कुलेटरी सिस्टम के ऊपर, जिसमें हमने ब्लड, आपका हार्ट से सर्कुलेटरी सिस्टम, ये सब कुछ पढ़ा था। गाइस, उसके अंदर कुछ करेक्शन है, तो आप प्लीज हमारे नोट्स को और प्लस जो आपके पास पीडीएफ है प्रोवाइड, उसके अंदर कुछ करेक्शन, पीडीएफ तो आपकी एक्यूरेट है, बट जो वीडियो थी उसकी कुछ करेक्शन थी कि प्लाज्मा जो है टोटल सिक्सटी परसेंट मैंने आपको उसमें बताया था, बट प्लाज्मा क्या है फिफ्टी फाइव परसेंट होता है ब्लड में, और डब्ल्यूबीसी की जो लाइफ है वो सिक्सटी टू ट्वेंटी वन डेज होती है। ठीक है, platelets life six to eight days. और कमेंट्स में हमारे कुछ स्टूडेंट्स के क्वेश्चंस आए थे कि कार्डियक आउटपुट और स्ट्रोक वॉल्यूम बताइए। देखिए, कार्डियक आउटपुट जो है वो five four point seven to five point five litre के आसपास होता है एक मिनट के अंदर। देखिए, कार्डियक आउटपुट किसको कहते हैं? हमारा जो हार्ट है, हमारा जो हार्ट है वो एक मिनट में कितना ब्लड पास करता है, कितना ब्लड जो है सुपर वेना इनकर्व केवर से लेफ्ट वेंट्रिकुलर आपका जो लंग से लेकर आके से लेकर और आपका जो पूरा प्योरीफाई करके भेजता है हमारी बॉडी के अंदर, वो टोटल जो वॉल्यूम है वो होता है हमारा कार्डियक आउटपुट। तो एक मिनट के अंदर पांच लीटर के आसपास तक क्या है हमारा हार्ट जो है ब्लड को डीऑक्साइड से ऑक्साइड करने के बाद पूरी बॉडी के अंदर ट्रांसफर कर देता है। और स्ट्रोक वॉल्यूम क्या, स्ट्रोक वॉल्यूम में को हम जैसे देखेंगे, the amount of stroke volume, stroke volume means that the amount of stroke volume, sorry, stroke volume means the amount of blood put out, जो पुट आउट है, जो ब्लड uh, की जो संख्या का जो पुट आउट है बाय द लेफ्ट वेंट्रिकल, हमारा जो बाया बाया जो वेंट्रिकल है, निलय है, बाया जो निलय है of the heart in one contraction, मतलब जो हमारा बाया निलय, हृदय का जो बाया निलय हमारा है, लेफ्ट वेंट्रिकल जो है वो एक कॉन्ट्रैक्ट में, एक संकुचितपन में कितना ब्लड जो है निकाल देता है, बाहर अरोटा में भेज देता है। ठीक है, देखिए मैं आपको यहां समझाऊंगा। दायां अलिंद जो आपका डीऑक्साइड ब्लड ले रहा है, दायां निलय जो आपका डीऑक्साइड ब्लड को पल्मोनरी आर्टरीज के द्वारा सीधा लंग्स के अंदर ट्रांसफर कर रहा है डीऑक्साइड से ऑक्साइड होने के लिए, और वहीं पर हमारा जो है बायां अलिंद जिसके अंदर हम मतलब <coughs> राइट लेफ्ट एट्रियम जिसके अंदर, जिसे हम बायां अलिंद भी कहते हैं हिंदी में, तो बायां अलिंद जिसके अंदर जो है आपका लंग से ब्लड आ रहा है, ऑक्साइड ब्लड आ रहा है हमारे हार्ट में, और फिर उसके बाद जो आपका है लास्ट, ये आपका लेफ्ट वेंट्रिकल अर्थात बायां निलय, बायां निलय वो होता है जिसके संकुचन होने के बाद जो हमारा अर्धचंद्राकार कपाट खुल जाते हैं और जो ब्लड जो है अरोटा में चला जाता है और अरोटा से फिर हमारे बॉडी में ट्रांसफर होता है। तो एक बार में कितना ब्लड अरोटा हमारी सॉरी कितना बड़ा, कितना ब्लड जो है लेफ्ट वेंट्रिकल हमारे अरोटा में ट्रांसफर कर देता है, तो वो है आपका fifty hundred, fifty to hundred millilitres के बीच में जो है एक अरोटा जो है हमारा एक बार के में सीधा हमारे अरोटा में भेज, आप हमारी अरोटा को दे देता है ब्लड संकुचित होने के बाद। तो ये स्ट्रोक वॉल्यूम कहा जाएगा, ठीक है। स्ट्रोक वॉल्यूम और कार्डियक आउटपुट, देखिए कार्डियक आउटपुट क्या होता है कि एक मिनट में जितनी बार हमारा हार्ट पंप हुआ, जितनी बार हमारे हार्ट बीट हुई और उसने कितना ब्लड जो है ट्रांसफर किया हमारी बॉडी के अंदर डिऑक्साइड से ऑक्साइड करके, वह काउंट होता है। प्लस उसके बाद देखिए जो सर्कल है पूरा आपका वो काउंट होगा हार्ट बीट्स का जो है वो कार्डियक आउटपुट में आएगा, कितना ब्लड वो है भेजा गया पूरा अरोटा में हमारे हार्ट के द्वारा एक मिनट के अंदर, वो पांच लीटर, पांच लीटर तक का, साढ़े चार से पांच लीटर तक का ब्लड जाता है। और उसके बाद जो है स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम सिर्फ लेफ्ट वेंट्रिकल तक है। लेफ्ट वेंट्रिकल ने एक बार के संकोचन में, एक बार संकुचित होने पर कितना ब्लड उसने हमारे अरोटा को दिया, ये है हमारा स्ट्रोक वॉल्यूम। तो कितना देता है, फिफ्टी टू हंड्रेड एम एल। तो गाइज चलिए हम आज के क्लास स्टार्ट करते हैं। आज की हमारी क्लास स्टार्ट क्लास है एंडोक्राइन सिस्टम के ऊपर। एंडोक्राइन सिस्टम वह सिस्टम होता है जिसमें हमारी जो ग्रंथियां हैं वह हार्मोन्स को सिक्रेट करती हैं, हार्मोन्स को सिक्रेट करती हैं हमारी ग्रंथियां, ताकि हमारी बॉडी की जो बाकी एक्टिविटीज हैं जो हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड रहती हैं वे पूरी हो सके। चलिए आइए देखते हैं कौन कौन सी जो एक्टिविटीज हैं हमारी बॉडी की जो हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड रहती है, देखते हैं। सबसे पहले द टाइप एंडोक्राइन सिस्टम के अंदर जो हमारी ग्रंथियां हैं, हार्मोन्स की जो ग्रंथियां, जो ग्लैंड्स हैं हमारे, हम उनको देख लेते हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, इसको जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वो हमारे ब्रेन में रहता है, इसको मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है, ठीक। नेक्स्ट थायराइड ग्लैंड आपके गले में होता है। पैराथायराइड ग्लैंड थायराइड ग्लैंड के पास में पाए जाते हैं। एड्रेनल ग्लैंड आपकी जो ग्रंथियां हैं वो किडनी के ऊपर पाई जाती है। थाइमस ग्लैंड है, देन पीनियल ग्लैंड जो हमारी बॉडी में मस्तिष्क में मिलता है। उसके बाद पेनक्रियाज भी है और आपका ओवेरी है। देन लास्ट हमारे टेस्टिस जो हैं वो भी हमारे हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं। और ये ओवेरी और टेस्टिस जो हैं आपको पता है रिप्रोडक्शन सिस्टम का एक पार्ट है, और रिप्रोडक्शन सिस्टम में जो है ये एक अपना पूरा रोल प्ले करते हैं। और इन्हीं के द्वारा जो है ओवेरी से मेंस्ट्रुएशन की प्रक्रिया स्टार्ट होती है। प्लस फिर आपका जो फीमेल है वो कैसे एक बच्चे को जन्म दे सकती है, कैसे उनके जो गर्भाशय के अंदर अंडा बनता है, वो सारी प्रक्रिया जो है ओवेरी में, ओवेरी की वजह से स्टार्ट होती है। और टेस्टिस जो है हमारे स्पर्म बनाने के लिए और टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स जो है वो प्रोड्यूस करता है, जिससे हमारे जो <clears throat> रिप्रोडक्शन जो रिप्रोडक्शन का जो सिस्टम है आपका, रिप्रोडक्शन जो कोर्स है उसके दौरान जब हमें स्पर्म जो है ओवेरी में जाता है और फिर उसके बाद वहां पे एग का निर्माण होता है। तो ये दोनों जो है हमारे रिप्रोडक्शन सिस्टम का पार्ट है, ठीक है। चलिए हम स्टार्ट करते हैं अपना, देखते हैं सबसे पहले पिट्यूटरी ग्लैंड।
पिट्यूटरी ग्लैंड अर्थात पीयूष ग्रंथि, पिट्यूटरी ग्लैंड अर्थात पीयूष ग्रंथि ये एक छोटे आकार की होती है, ठीक है। इसका आकार जो है मटर के दाने के जितना होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड का जो आकार है वो मटर के दाने के जितना होता है और ये हमारे ब्रेन में हाइपोथैलेमस के पास में मिलती है, जो कि सेरिब्रम का एक भाग है। पिट्यूटरी ग्लैंड जो है हमारे ब्रेन में हाइपोथैलेमस के पास मिलती है, जो कि सेरिब्रम का भाग है। पिट्यूटरी ग्लैंड को हम मास्टर ग्लैंड के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि यह हमारे शरीर की लगभग सभी क्रियाओं का जो है नियंत्रण करती है तथा शरीर में पाई जाने वाली तथा शरीर में पाई जाने वाली जो स्वामी ग्रंथियां हैं उनको भी ये कंट्रोल करती है पिट्यूटरी ग्लैंड। पिट्यूटरी ग्लैंड सिर्फ अपने ही हार्मोन्स का सिक्रेशन नहीं करती, हमारे शरीर के जितनी भी आपके बाकी जो स्वामी ग्रंथियां हैं और बाकी जो, जो कार्य हैं उनको कंट्रोल करती है, इसलिए इसको जो मास्टर ग्लैंड कहा जाता है। पिट्यूटरी ग्लैंड के जो भाग हैं वो हैं आपका frontal part, middle part, then back part. Hindi में कहें तो अर्घपिंडक, मध्य पिंडक और पार्श्व पिंडक, ये तीन भाग है पिट्यूटरी ग्लैंड के। और पिट्यूटरी ग्लैंड से होने सिक्रेट होने वाले हार्मोन्स कौन कौन से हैं? सबसे पहले एडीएच हार्मोन जो है वो पिट्यूटरी ग्लैंड से सिक्रेट होता है, जिसको वैसोप्रेसिव हार्मोन्स या एंटीडाययूरेटिक हार्मोन्स भी कहा जाता है। नेक्स्ट आपका TSH hormone, thyroid stimulation hormone जो है टीएसएच थायराइड स्टिमुलेशन हार्मोन, वो भी हमारा पिट्यूटरी ग्लैंड जो है सिक्रेशन होता है। ऑक्सीटिन होता है, देन एमटीएच मेमोटेपिक हार्मोन्स जो है, एसटीएच सोमोट्रोपिक हार्मोन्स, इसको हम ग्रोथ हार्मोन्स के नाम से भी जानते हैं। सोमोट्रोपिक हार्मोन्स को ग्रोथ हार्मोन्स भी कहा जाता है। ध्यान रखने की वाली बात है, क्योंकि एग्जामिनर जो है आपसे दोनों तरीके से सवाल पूछ सकता है कि सोमेटिक हार्मोन्स क्या है, या फिर वो सोमेटिक को ग्रोथ हार्मोन्स में डालेगा तो ग्रोथ हार्मोन्स क्या है, या फिर आ, किसी एक बच्चे की ग्रोथ जो कोई आ, ये भी क्वेश्चन पुट हो सकता है कि अगर कोई एक व्यक्ति ह्यूमन बोना रह जाता है तो उसके अंदर किस हार्मोन की कमी है। तो बोना व्यक्ति अगर ये आपका ग्रोथ हार्मोन जो एसटीएच हार्मोन अगर हमारी बॉडी में कम होता है तो व्यक्ति बोना रह सकता है, उसके शरीर का विकास नहीं होता। परंतु अगर इस हार्मोन की अत्यधिक मात्रा हमारी बॉडी के अंदर पाई जाती है तो इससे हमारा शरीर क्या एक भीम का रूप ले लेता है, एक विशाल के रूप लेता है। आपने देखा होगा कि कुछ पीपल्स होते हैं जो हमारे लाइफ में कहीं ना कहीं हमें टकराते हैं, जिनकी कद काठी बहुत छोटी होती है, कुछ साढ़े तीन फीट के भी होते हैं, दो फीट के भी हैं, सॉरी ढाई फीट के, तीन फीट के भी पाए जाते हैं, या फिर नॉर्मल जो हम देखते हैं पाँच फीट, साढ़े चार, साढ़े चार फीट के बाद के पीपल्स, साढ़े चार फीट तक के पीपल जो है हमें देखने को मिल जाते हैं। और वहीं कुछ लोग हमें छह फीट से ऊपर की हाइट के मिलते हैं, छह फीट है या फिर आपका साढ़े छह फीट के आसपास की रेंज के आपको जो है पीपल्स देखने को मिल जाते हैं। तो इनमें ये जो उनकी हाइट कम ज्यादा है, इसका रीजन ये हार्मोन है, ग्रोथ हार्मोन, क्योंकि ग्रोथ हार्मोन का जो सिक्रेशन अगर कम होता है तो हमारी हाइट कम रह जाती है और हमारे शरीर के बाकी जो विकास नहीं हो पाता। परंतु वहीं अगर इसका सिक्रेशन ज्यादा हो रहा है तो हमारे शरीर जो का जो हाइट है हमारी वो एकदम तेजी से बढ़ जाती है।
ठीक है, नेक्स्ट है आपका लैक्टिनाइजिंग हार्मोन्स और उसके बाद है follicle stimulating hormones F S F S H. ठीक है, चलिए अब हम सबसे पहले अब हम देखते हैं कि एक एक हार्मोन्स जो है वो क्या से कार्य करता है पिट्यूटरी ग्लैंड का, कहाँ कहाँ हमारे शरीर के उसमें काम में आता है। सबसे पहले देखते हैं हम एंटीडाययूरेटिक हार्मोन्स एडीएच। एडीएच हार्मोन क्या काम करता है? देखिए एडीएच हार्मोन जो है वृक्क मतलब हमारी किडनी की नलिकाओं के में जाल जल के पुनर्अवशोषण की वृद्धि करता है। मतलब जो किडनी से जो नलिकाएं, किडनी से जो जल जाता है नलिकाओं में, उसका जो है ना पुनः अवशोषण करने में, उसके पुनः अवशोषण की जो प्रक्रिया है उसको जो है ना ये बढ़ाता बढ़ाता है। और इससे इसकी वृद्धि करने से क्या है कि हमारे यूरिन की मात्रा कम हो जाती है और तथा शरीर के कुछ भागों में जो रक्त रुधिर वाहिका है मतलब ब्लड वेसल्स हैं उनको कॉन्ट्रैक्ट करता है, उनको संकुचित करता है, जिससे उन ब्लड वेसल्स में क्या है ब्लड का प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है। ठीक है, तो एंटीबायोटिक हार्मोन्स क्या है, वह क्या कार्य करता है, उसका उसके होने से क्या है कि ये हमारे जो यूरिन है उसकी यूरिन के अंदर जल की जो मात्रा है उसको अवशोषित कर लेता है, जिसके अंदर यूरिन में यूरिन पास के दौरान जो है उसके अंदर से जल जो हमारी बॉडी से निकलता है वो कम निकलता है। ठीक, और जो ये आपका ब्लड वेसल्स का कॉन्ट्रैक्ट करके उसका जो टेम्परेचर है, हमारे ब्लड का जो टेम्परेचर है वो हाई कर देता है। मगर इसके ना होने से क्या नुकसान है? देखिए इसके ना होने से क्या है कि हमारा जो यूरिन में जो हमारे बॉडी से जल निकलता है, जो पानी जा रहा है, जो हमारा वाटर जा रहा है वेस्ट प्रोडक्ट के साथ, उसका जो अवशोषण होता है वो नहीं हो पाता। ठीक है, जिसकी वजह से हमारे बॉडी में जो है तरल पदार्थ की जो है मात्रा अत्यधिक मात्रा में कमी हो जाती है। और इसके साथ हमारा वाटर के साथ साथ कुछ अन्य भी जो हमारे बॉडी के लिए आवश्यक पदार्थ है तरल तरल रूप में रहते हैं, वो भी हमारे जो है बॉडी से यूरिन की तरफ यूरिन के साथ पास हो जाते हैं। प्लस जो इसका ब्लड वेसल्स है उनके ऊपर दबाव कम हो जाता है, जिससे क्या है हमारा जो बीपी है, जो आपका ब्लड प्रेशर है, जो रक्त रुधिर दाब है, वो जो कम हो जाता है। ठीक है, और इस इससे जो रोग होता है उसे उदकमेह रोग कहा जाता है। ठीक है, अब ये देखिए क्या होता है, जो आपका सबसे पहले तो वेस्ट प्रोडक्ट जो हमारा लिक्विड वेस्ट प्रोडक्ट जो पास होता है उसके साथ साथ हमारे शरीर की जरूरी चीजें भी पास हो गई, अर्थात वाटर जो सबसे ज्यादा जरूरी है हमारी बॉडी के अंदर, जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है वाटर, वो हमारा पास हो गया, जो कि नहीं होना चाहिए था। ठीक है, और साथ में हमारा जो बीपी लेवल है वो भी डाउन हो गया। तो इससे होने वाले रोग कौन सा है? उदकमेह रोग। उदकमेह रोग जो है इस हार्मोन्स के अनबैलेंस होने से, ना होने से हो जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं ऑक्सीटिन। ऑक्सीटिन हार्मोन क्या है? ऑक्सीटिन हार्मोन जो आपका गर्भ अवस्था में जब प्रेगनेंसी के दौरान एक लेडी होती है उसकी जो मांसपेशियां में कॉन्ट्रेक्शन होता है, जो उसका संकुचन होता है, उनको प्रेरित करती है। और ये प्रसव के दौरान, मतलब जब प्रसव हो रहा होता है एक प्रेग्नेंट लेडी का, जब प्रसव होता है, जब बच्चा बाहर आने होता है, ये उस पीड़ा को जो है ना उत्पन्न करती है, प्रसव पीड़ा को उत्पन्न करती है। और जो दुग्ध ग्रंथियां हैं, मिल्क ग्लैंड्स जो हैं हमारे, जो फीमेल के चेस्ट में होती है, ब्रेस्ट में जो मिल्क, मिल्क, आपके मिल्क ग्लैंड्स होती है ब्रेस्ट में, उनके अंदर जो मिल्क का सिक्रेशन कराने में ये कार्य करती है, ठीक है। और इसका मतलब है कि आपका प्रसव के दौरान गर्भाशय का मुख चौड़ा करती है, ग्रीवा को बढ़ाती है, जिससे बच्चा जो है इजिली बाहर आ सके और कोई प्रॉब्लम क्रिएट ना हो, ठीक है। ये कार्य करते हैं ऑक्सीटोसिन के। नेक्स्ट हम बात करते हैं ग्रोथ हार्मोन की। ग्रोथ हार्मोन आपका या फिर सोमेट्रो सोम, सोमेटोट्रॉफी हार्मोन जिसको कहा जाता है S T H. S T H hormone क्या है कि ये हमारे बोन की ग्रोथ और कंट्रोल करता है और साथ में हमारे जो सेल्स होते हैं, शरीर के जो सेल्स हैं जिनमें आरएनए है, डीएनए है, वह प्रोटीन है, उनके संश्लेषण को भी प्रेरित करता है, टिश्यूज को भी रिपेयर करता है। इसके ग्रोथ हार्मोन का काम है जो हमारे टिश्यूज हैं डैमेज हो जाते हैं उनको भी ये रिपेयर करता है। इस हार्मोन की मात्रा कम होने से मैं आपको पहले बता चुका हूं कि व्यक्ति जो है बोना हो जाता है, और अगर इस हार्मोन की ज्यादा मात्रा उस व्यक्ति के अंदर है तो उसका शरीर का एक भीमकाय रूप, एक विशाल रूप, मतलब बड़ा शरीर को बहुत विशाल शरीर उसका हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारे हार्मोन्स है वो है F S F S H hormone, अर्थात फेलिसल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स। फीमेल में ये अंड, फीमेल में ये अंडसाय, मतलब जो उनके जो आपका ओवेरी है, जो अंडसाय है, उनके उनको ग्रेफियन पुटिकाओं में वृद्धि करता है, ठीक है, और विकास करता है। और अंडजन की जो मात्रा है मादा में तथा मादा हार्मोन्स एस्ट्रोजन्स के सिक्रेशन को प्रेरित करता है। जो एस्ट्रोजन्स का सिक्रेशन होता है ओवेरी से, उसको जो है ये स्टिमुलेशन करने के लिए फोर्स करता है, उसे प्रेरित करता है, स्टिमुलेटिंग में हेल्प करता है, ठीक है। ये पुरुषों में के जो हमारे टेस्टिस होते हैं, जो शुक्राणु की नलिकाएं होती हैं, उनकी वृद्धि करता है तथा शुक्राणु जनन मतलब स्पर्म की काउंटेबल काउंटिंग जो काउंटिंग है उसको भी बढ़ाता है और उसकी स्टिमुलेटिंग में जो है हेल्प करता है, ठीक है। ये कार्य है फेलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन्स का। देखिए एक तरीके से ये लविंग हार्मोन्स भी कहा जाता है, क्योंकि इसका जो टोटल तो, टोटल जो आपका वर्क है वो हमारे रिप्रोडक्टिव सिस्टम से जुड़ा हुआ है, ठीक। ऑक्सीटोसिन का आप देख लीजिए, गर्भाशय से बेबी आपका गर्भाशय मुख चौड़ा करने से, या फिर वहां पे आपका जो है दुग्ध मिल्क ग्लैंड जो है उसको सर्वित करने से, या फिर जैसे कि आपका फेलिक एफएच का काम है, ये हमारे शुक्राणु के काउंटेबल बढ़ाता है, प्लस वहीं जो आपका एस्ट्रोजन जो फीमेल प्रोड्यूस करती है, जिनसे आगे जो है बेबी को या फिर जो स्पर्म को स्टेरगन में रिप्रोडक्शन सिस्टम में हेल्प करते हैं, उन उनमें भी हेल्प करता है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं आपका thyrotropic hormones T S H, thyrotropic stimulation hormones जो है इसको कहा जाता है। यह थायराइड ग्रंथि से थायरोसिन थायराइड ग्रंथि से जो हमारी थायराइड ग्रंथि जो गले में पाई जाती है, एच शेप की जो है, उससे थायरोसिन बनाने के लिए, बनाने में हेल्प करता है और प्रेरित करता है कि वह थायरोसिन बनाए। नेक्स्ट जो हम बात कर रहे हैं, अभी हम देखते हैं प्रोलेक्टिन या मेमोट्रोपिक हार्मोन। देखिए ये प्रोलेक्टिन या मोमोट्रोपिक हार्मोन क्या होता है, ये है कि ये स्त्रियों के, फीमेल्स के गर्भकाल के समय, प्रेगनेंसी टाइम जब उनका होता है, जो पीरियड होता है, उस टाइम में क्या है, उनके ब्रेस्ट के साइज को इंक्रीज करता है, उनके स्तनों की जो है वृद्धि करता है और उनके अंदर जो ब्रेस्ट के अंदर मिल्क प्रोड्यूस करने के लिए जो ग्लैंड्स होती हैं उसमें उनके प्रोड्यूसर प्रोड्यूसिंग में हेल्प करता है। ठीक है, इसके ना होने से, अर्थात अगर ये एम टी एच मेमोट्रोपिक हार्मोन्स अगर बॉडी के अंदर सिमुलेशन नहीं करेगा, सर्वित नहीं होगा, इसका बॉडी नहीं छोड़ा जाएगा ये बॉडी में पेट पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा या फिर पीयूष ग्रंथि के द्वारा, तो क्या है कि लेडी जो है मिल्क का प्रोडक्शन नहीं कर पाएगी। ठीक है, इसके ना होने से लेडी जो है मिल्क का प्रोडक्शन नहीं कर पाएगी। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एल एच। मेल में ये एंड्रोजेंस हार्मोन सर्वाइव करता है, मेल में एल एच जो है एंड्रोजेंस हार्मोन सर्वाइव करता है, वहीं फीमेल में ये एस्ट्रोजन हार्मोन्स का जो है सिक्रेशन कराता है। ठीक है, मेल में एंड्रोजन हार्मोन्स का सिक्रेशन कराता है, फीमेल में एस्ट्रोजन हार्मोन्स का सिक्रेशन कराता है, और इन दोनों से ही क्या है, द्वितीय लैंगिक लक्षणों का विकास होता है। जो सेकंड सेक्स के जो लक्षण होते हैं, सेकेंडरी सेक्स के जो लक्षण होते हैं, उन्हीं का जो है डेवलपमेंट होता है, विकास होता है। ठीक है, अब हम देखते हैं नेक्स्ट जो हमारा ग्लैंड है वो है हमारा थायराइड ग्लैंड को हम अब पढ़ रहे हैं। थायराइड ग्लैंड, थायराइड ग्लैंड क्या है, ये हमारे गले में दिख, आ, पाया जाता है। ठीक है, जहाँ पे फार्नेक्स और आपका लार्नेक्स का मिश्रण होता है, जहाँ पे साउंड बॉक्स है हमारे, उस जगह जो है थायराइड ग्लैंड आपको देख आ, मिलता है। और थायराइड ग्लैंड की शेप क्या है, एक एच आकार की शेप होती है, इसीलिए क्या है इसे एच आकार की शेप में का भी कहा जाता है। प्लस इसको जो है इसके एच आकार की शेप के साथ जो है ऐसा भी पाया गया है कि ये देखने में ऐसा लगता है जैसे जो बटरफ्लाई है, जो तितली है, वो अपने पर खोले हुए है, तो इसे क्या है बटरफ्लाई ग्लैंड भी कहा जाता है। ठीक है, थायराइड ग्लैंड जो है बाकी सभी ग्लैंड से एक बड़ी ग्रंथि होती है और इसका जो वेट है 25 से 30 ग्राम जो है वेट हमारे पाया गया है, और इसकी लंबाई 5 सेंटीमीटर और चौड़ाई 3 सेंटीमीटर के आसपास मिलती है। ठीक है, थायराइड ग्लैंड जो है फीमेल्स में पुरुषों के मुकाबले ज्यादा बड़ा होता है।
राइट। थायराइड ग्लैंड फीमेल में पुरुषों के मुकाबले ज्यादा बड़ा होता है और थायराइड ग्लैंड को क्या अवुट ग्रंथि भी कहा जाता है, एच शेप भी कहा जाता है और बटरफ्लाई ग्लैंड्स भी कहा जाता है। ठीक है, ये आपको चारों और तीनों नाम याद रखने के। थायराइड ग्लैंड को क्या कहते हैं? अवुट ग्रंथि, बटरफ्लाई एंड एच शेप, ये तीनों नाम को याद रखने क्योंकि क्वेश्चन जो है तीनों नाम से बन सकता है। ठीक है, चलिए अब हम देखते हैं कि थायराइड ग्लैंड से कौन कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं। थायराइड ग्लैंड से होता है thyroxine hormone T H, then T three और थायरोलिक्टिन हार्मोन। टी एच हार्मोन में आयोडीन के चार अणुओं से मिलकर बना होता है, चार अणु पाए जाते हैं, इसीलिए इसे टी एच हार्मोन कहा जाता है, सॉरी टी फोर हार्मोन कहा जाता है, टी एच नहीं, टी फोर हार्मोन जो है इसको कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर आयोडीन के चार अणु जो हैं वो परमाणु जो हैं वो प्राप्त होते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि T H T three hormone, T four sorry T four hormone हमारी बॉडी में क्या क्या कार्य करता है। टी फोर हार्मोन हमारे मेटाबॉलिक रेट को जो है कंट्रोल करता है और जो एनर्जी हमारी बॉडी में प्रोड्यूस होती है उसमें हेल्प करता है, उसको बढ़ाता भी है। प्लस जो ये है जीवन गति को बढ़ाता है टी फोर, जैसे कि ग्लूकोज का ज़्यादा अवशोषण करना एंड ग्लूकोज की खपत यूटिलाइज उसको ज़्यादा करना, तो ये सब कार्य क्या है टी फोर आपका देखता है। प्लस मेटापोरिसिस मतलब कायांतरण का जो कार्य है वो भी टी फोर जो है वो आपका देखता है। टी फोर के होने वाले रोग जो हैं, टी फोर से जो रोग होते हैं, टी फोर का अगर टी फोर से जब थायराइड का सिक्रेशन, थायराइड जो है टी फोर का सिक्रेशन कम कर देता है, तो <clears throat> ये कब कम करता है? जब हमारे भोजन में या हम जहाँ हम रह रहे हैं वहां पे उस जगह की मिट्टी में या वहां के पानी के अंदर जो है आयोडीन की मात्रा कम हो जाती है। देखिए थायराइड की होने वाली सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स क्या है, वो प्रॉब्लम है थायराइड किससे होता है, थायराइड की प्रॉब्लम जो होती है वो होती है आपकी आयोडीन की कमी से। और आयोडीन की कमी से जो होती है ये हार्मोन का जो जितने भी हार्मोन आपका T four hormone, T three hormone या अट्रैक्शन हार्मोन जो भी प्रोड्यूस करता है ये आयोडीन की हेल्प से करता है और इनकी में जो है इनके सिक्रेशन में कमी आ जाती है। तो टी फोर से होने वाली कमी क्या है, जड़ वानवता, क्रिटिज्म जो है टी फोर की होने वाली कमी है। इसके अंदर क्या होता है कि ये जो आ, कमी पाई जाती है ये पाई जाती है शिशु में, शिशु अवस्था में ये रोग होता है। इसमें क्या है, बच्चे बोने रह जाते हैं, ऐसे बच्चों का सिर बड़ा हो जाता है, त्वचा मोटी हो जाती है, तोंद बाहर को निकल जाती है, होठ मोटे हो जाते हैं, जीभ भी मोटी हो जाती है। इन बच्चों के <clears throat> देखिए जो बच्चे में आपका जन्म होता है क्रेटिनिज्म का जो रोग पाया जाता है आयोडीन की कमी से, उन आ, ये होता है मोस्टली कि वहाँ के एटमॉस्फेयर, वहाँ की मिट्टी या जल के अंदर आयोडीन की कमी होती है, जिसके माँ के गर्भ के दौरान जो हमारे जो शिशु पल रहा होता है उसके जितनी मात्रा में आयोडीन चाहिए होता है वैसे प्राप्त नहीं होता, और ये शिशु के जन्म के समय उसके रोग होते हैं, या फिर जन्म के बाद जो खाना आ, खाना खाता है वहाँ पर आयोडीन नहीं होता, तब शिशु में ये रोग हो सकते हैं। तो इस रोग का जो क्या क्या सिम्टम्स हैं वो मैंने आपको आ, बता रहा हूँ कि जैसे कि सर का बड़ा होना, सर उसका बड़ा हो जाता है, कद उसका छोटा रह जाता है, तोंद बाहर निकल जाती है, होठ मोटे हो जाते हैं, जीभ भारी हो जा मोटी हो जाती है, और जो उनके रिप्रोडक्शन पार्ट्स हैं, जनन अंग जो हैं वो भी आपके विकसित नहीं हो पाते, जिस वजह से ये रिप्रोडक्शन एक्टिविटी को जो है आगे पार्टिसिपेट नहीं कर पाते या फिर उसके काबिल ये नहीं रहते हैं कि ये प्रजनन कर सकें, ये प्रजनन योग्य नहीं रहते हैं। नेक्स्ट इसके बाद जो आता है, इसके बाद जो है मिक्सीडीमा रोग आपका टी फोर की कमी से पाया जाता है। मिक्सीडीमा रोग जो है अडल्ट्स के अंदर होता है। देखिए बच्चों में कौन सा हुआ था, जड़ मानवता रोग क्रिटिज्म का, और मिक्सीडीमा रोग क्या अडल्ट्स में है। इसमें त्वचा के नीचे श्लेष्मक का जमा हो जाता है, मतलब आपके जो स्किन है उसके नीचे एक्स्ट्रा चर्बी जो है वो बढ़नी स्टार्ट हो जाएगी, जिससे जो वहां पे एक मोटा स्तर बन जाता है और शरीर को वो फूला हुआ सा लगता है। लेकिन आ, ये शरीर फूला हुआ तो लगेगा, पर इसका रिफेक्ट क्या होता है कि बॉडी जो है सुस्त हो जाती है, कमजोरी आनी स्टार्ट हो जाती है, ठंड सहन करने की क्षमता नहीं होती, आवाज धीमी और भारी हो जाती है, ठीक है, बाल झड़ने लगते हैं हमारे, और इसके जो इफेक्ट है वो हमारे जनन क्षमता में भी दिखाई देता है कि हम धीरे धीरे जो है कुछ समय के बाद जो प्रजनन की क्षमता होती है वो हमारी घट जाती है, ठीक। तो मैक्सीडीमा रोग क्या है, अडल्ट्स में पाया जाता है। नेक्स्ट आयोडीन कमी से जो मेन रोग आपको पता है उसे कहते हैं घेंगा रोग, घेंगा या गलकंड, इसको इसके दो नामों से यहाँ पे जाना जाता है। इस रोग में क्या है कि थायराइड फूल जाता है, जिसको हम सभी घेंगा या गलकंड कहते हैं। गले के पास जो है यहाँ से मोटा हो जाता है थायराइड फूल के, जो साफ नजर आता है, इसे घेंगा या गलकंड कहा जाता है, ठीक है। इसमें गर्दन फूलकर मोटी हो जाती है और कॉलर बोन जैसी बन जाती है। यह रोग पहाड़ी इलाकों में ज्यादातर पाया जाता है या फिर उन क्षेत्रों में जहां की मिट्टी में और जल में क्या आयोडीन की कमी पाई जाती है, और ऐसे क्षेत्रों को घेंगा क्षेत्र भी कहा जाता है। नेक्स्ट जो हमारा रोग है वह हासीमाटो का रोग होता है। हासीमाटो रोग क्या से होता है कि जब मानव शरीर के अंदर थायरोक्सिन की कमी बढ़ जाती है, जब मानव शरीर में थायरोक्सिन कमी बढ़ जाती है तो यह एक रोग होता है, और इस रोग को दूर करने के लिए क्या है कि दवाइयां दी जाती हैं, और दवाइयां जब हमारे बॉडी में जाती हैं तो दवाइयों के बॉडी में जाने के बाद जो है वह एक एंटीजन का काम करती है हमारी दवाइयां, क्योंकि दवाइयां कब ली गई, जब हमारा जो थायराइड है उसने सिक्रेशन करना बंद कर दिया थायरोक्सिन का, और थायरोक्सिन के सिक्रेशन ना करने से क्या ये रोग हो जाता है, और थायरोक्सिन का सिक्रेशन उसकी कमी को पूरा करने के लिए दवाइयां ली जाती है जो एंटीजन का काम करती है, और उन एंटीजन को रोकने के लिए हमारे डब्ल्यूबीसी क्या है, एंटीबॉडीज बना लेती है। और लास्ट में एक ऐसा टाइम आता है कि जब वो एंटीबॉडीज क्या है थायराइड को ही खत्म कर देती है, समाप्त कर देती है। इसीलिए इस रोग को क्या है, सुसाइड ऑफ थायराइड भी कहा गया है। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन ये बन जाता है कि सुसाइड ऑफ थायराइड किसको कहा गया है, तो आप देखेंगे हाशिमोटो का रोग जो है सुसाइड ऑफ थायराइड कहा, कहा गया है, क्योंकि इसके अंदर जो है दवाइयां ही खुद जो है एंटीजन बनाती हैं और उनसे एंटीजन को लड़ने के लिए डब्ल्यूबीसी जो है एंटीबॉडीज बनाती है, और उस एंटीबॉडीज की वजह से क्या है कि आपका थायराइड ही आखिरी में आके समाप्त हो जाता है, इसीलिए उसको हाशिमोटो के रोग को सुसाइड ऑफ थायराइड कहा गया है। ठीक है, नेक्स्ट जो हम आगे देखते हैं, टी फोर के सिक्रेशन से होने वाले रोग, मतलब पहले जो हमने पढ़ा था वो टी फोर के कम सिक्रेशन, मतलब अगर टी फोर जो है हमारी बॉडी के अंदर कम मात्रा में आता है तो कौन-कौन से रोग हो सकते हैं। अब हम देख रहे हैं कि अगर टी फोर हमारी बॉडी के अंदर ज्यादा मात्रा में अधिक शिकेर होता है तो उससे कौन-कौन से रोग हो सकते हैं। देखो टी फोर जब हमारी बॉडी के अंदर ज्यादा मात्रा में सिक्रेशन किया जाता है तो उससे क्या हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, हार्ट बीट बढ़ जाती है, ग्लूकोज का एब्जॉर्प्शन बढ़ जाता है, तो सारी चीजें बढ़ जाती हैं, मतलब वो ग्लूकोज जो है ज्यादा हम अवशोषित करने लगते हैं, हमारी हार्ट बीट ज्यादा बढ़ जाती है, हमें ज्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। तो ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि घबराहट, चिड़चिड़ापन, आंखों को बाहर की ओर तरफ निकल आना, ठीक है, अत्यधिक पसीना, हाथ पैर में कंपन इत्यादि फीलिंग्स जो हैं या फिर सिम्टम्स जो हैं हमारी बॉडी में नजर आने लगते हैं। ठीक, इन सिम्टम्स का कौन सा रोग होता है? सबसे पहले तो हम बात करेंगे घेंगा की, एक्सोप्लेथमिक घेंगा जिसको कहते हैं गोटियर एक्सोप्लेथमिक। इस रोग में क्या होता है कि इस रोग में नेत्र के नीचे यहाँ पर जो है आंखों के नीचे जो है आपके अत्यधिक चर्बी जो इकट्ठी होनी स्टार्ट हो जाती है, जिसके बाद क्या हमारी आंखें बाहर को निकली हुई प्रतीत होती हैं। ठीक है, जैसे कि ये बाहर को आ जाती हैं, घूर रहा चौबीस घंटे, आंखें बड़ी बड़ी हो जाती हैं और बाहर को आती पतली पतली सॉरी पथरीत होती हैं, दिखाई देती हैं। ठीक है, तो ये आपका कौन सा रोग है? एक्सोथैलेमिक घेंगे की वजह से जो है, गोइटर की वजह से ये आपकी बीमारी होती है। और इसके अंदर क्या है कि थायरोक्सिन का जो है, टी फोर का जो है ज्यादा सिक्रेशन हमारी बॉडी में हो रहा है, टी फोर ज्यादा मात्रा में छोड़ा जा रहा है। ठीक है, <clears throat> ग्रेव की हम बात करें, ग्रेव, ग्रेव जो एक डिजीज है, ठीक, इस रोग में ग्रेव जो डिजीज है इसमें क्या होता है कि थायराइड ग्लैंड का साइज जो है वो इंक्रीज हो जाता है। ग्रेव डिजीज में क्या है कि थायराइड ग्लैंड का साइज जो है वो इंक्रीज हो जाता है ग्रेव डिजीज में। और नेक्स्ट जो आता है आपका प्लूमर रोग। प्लूमर रोग में थायराइड के अंदर जगह जगह गांठें हो, हो जाती हैं। जो नेक्स्ट है ग्रेव के बाद जो नेक्स्ट हमारा आता है प्लूमर रोग, इसके अंदर क्या है जगह जगह थायराइड के अंदर गांठें पड़ जाती हैं, ठीक है। और इसके बाद जो हम देखते हैं नेक्स्ट जो हमारा है थायरोक्सिन के द्वारा किया गया सिक्रेशन आपका टी थ्री। देखिए टी थ्री के लिए मैं कहना चाहूंगा कि टी थ्री जो है आपका सेम काम करता है जैसे टी फोर का करता है। टी थ्री का जितना भी कार्य है वो टी फोर के इक्वल होता है, और टी फोर जो भी कार्य कर रहा है या फिर उसके ज्यादा सिक्रेशन होने से या कम सिक्रेशन होने से जो भी रोग हो रहे हैं वो सब टी टी थ्री में भी हमें देखने को मिल जाते हैं, ठीक। नेक्स्ट हम हार्मोन्स की बात करते हैं। नेक्स्ट हमारा हार्मोन्स है आपका थायरोक्लेटिन हार्मोन। थायरोक्लोटिन हार्मोन जो है ये एक स्ट्रोमा, ये स्ट्रोमा से संश्लेषित होने वाला हार्मोन है। स्ट्रोमा से संश्लेषित होने वाला हार्मोन है, ये आयोडीन रहित हार्मोन होता है। स्ट्रोमा से संश्लेषित होने वाला हार्मोन है, आयोडीन रहित हार्मोन होता है। यह रुधिर में कैल्शियम की मात्रा को जो है कंट्रोल करता है तथा हड्डियों के निर्माण के लिए कार्य करता है, हेल्प करता है। कौन सा काम करता है आपका? देखो टी थ्री, टी फोर, इन तीनों के लिए, इन दोनों के लिए हार्मोन आयोडीन की मात्रा जरूरी थी, परंतु यहाँ जो हम बात कर रहे हैं थायरोकैल्सिटोनिन हार्मोन की, इस हार्मोन के लिए जो है आयोडीन की मात्रा का जरूरी नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे पेट्रोइड ग्लैंड। पेट्रोइड ग्लैंड जो है आपका थायराइड ग्लैंड के साइड में जो है आपके इसके पीछे पीछे भाग में जो है थायराइड ग्लैंड के पेट्रोइड ग्लैंड जो है, जो थायराइड ग्लैंड के पिछले भाग है वहां पे आपको चार जो दो जोड़ी पेट्रोल ग्लैंड आपको वहां पे देखने को मिल जाएंगी। वो आपके दो मटर के दाने से भी छोटे छोटे अंडाकार स्थिति में छोटी छोटी मटर के दाने से छोटी छोटी, उससे भी छोटी जो है ये आपको देखने को मिल जाती हैं, ठीक है। ये जो है तीन से चार सेंटीमीटर के आसपास की चौड़ी होती है, राइट। <clears throat> पेट्रोल ये तीन से चार सेंटीमीटर के आसपास की चौड़ी होती है और छह से सात सेंटीमीटर मिलीमीटर सॉरी तीन से सात मिलीमीटर के आसपास की चौड़ी होती है और छह से सात मिलीमीटर के आसपास की यानी कि लंबाई होती है, ठीक। पेट्रोल हार्मोन से कौन कौन से आपके पेट्रोल ग्लैंड से कौन कौन से आपके हार्मोन सिक्रेट होते हैं वो देखते हैं। तो सबसे पहला है पैराथॉर्मोन हार्मोन और नेक्स्ट है कैल्सीटोनिन हार्मोन। पैराथायरॉयड हार्मोन्स जो है, पैराथायरॉयड हार्मोन को कॉल्पिक हार्मोन भी कहा जाता है। पैराथायरॉयड हार्मोन को कॉल्पिक हार्मोन कहते हैं क्योंकि इसके विषय में मिस्टर कॉल्पर्स ने जो है सबसे पहले बताया था।
ये क्या करता है, देखो फास्फेट के उत्सर्जन में वृद्धि करता है, फास्फेट जो हमारा उसके उत्सर्जन जो होता है उसमें वृद्धि करता है, उसको बाहर निकालने में, प्लस ब्लड एंड फास्फेट में आयनों की मात्रा को भी कंट्रोल करता है, और शरीर के जो अंदर का वातावरण, जो अंदर का टेम्परेचर, जो इंटरनल टेम्परेचर होता है, उसको ये हार्मोन क्या है, कंट्रोल करता है, ठीक है, उसको बनाए रखता है, होमियोस्टेसिस को बनाए रखता है हमारे जो शरीर के अंदर के टेम्परेचर होता है। आंत के द्वारा कैल्शियम का जो एबॉर्शन किया, सॉरी अब्जॉर्प्शन किया जाता है, जो उसका अवशोषण किया जाता है उस तथा वृक्क के द्वारा दोबारा से उसको अवशोषित कराते हैं। देखो आंत के द्वारा जो कैल्शियम अवशोषित किया जाता है उसके बाद भी जो कैल्शियम आंत से द्वारा जो उसके फ्लूइड में बच जाता है, जो हमारे आ, उसमें आपका लार्ज इंटेस्टाइन में जाता है, और या फिर उस एब्जॉर्प्शन को जो ये किडनी से भी आपका जो है कराता है। देखो किडनी में क्या लिक्विड प्रोडक्ट, लिक्विड भी जो हमारा वेस्ट प्रोडक्ट है वो टोटल हमारा किडनी से बनता है, और आंतों से कौन सा वेस्ट प्रोडक्ट आता है, आंतों से हमारा सॉलिड वेस्ट प्रोडक्ट आता है, ठीक है। तो ये क्या करता है कि ये किडनी से भी आपका कैल्शियम को अवशोषण कराने में हेल्प करता है, ठीक। बोन ग्रोथ और जो दांतों का निर्माण होता है, बोन ग्रोथ जो हमारी हड्डियों का है और जो हमारे दांतों का निर्माण होता है उसके अंदर भी ये सहायक होता है, और हमारी जो नई बोन है, नई अस्थियां जो होती हैं उनके बनाने में भी और उनको विघटित करने का भी कार्य करता है। प्लस हमारी जो मसल्स होती हैं उनको भी एक्टिव करता है। कौन करता है एक्टिव? पैराथॉर्मिन हार्मोन, ठीक है। अब हम देखते हैं पैराथॉर्मिन हार्मोन की कमी से होने वाले रोग। पैराथॉर्मिन हार्मोन की कमी से जो है ईसीएफ कैल में कैल्शियम की मात्रा कम और फास्फेट की मात्रा जो है वो ज्यादा हो जाती है, ठीक। पैराथॉर्मिन हार्मोन की कमी से ईसीएफ में कैल्शियम की मात्रा कम, फास्फेट की मात्रा जो है वो ज्यादा हो जाती है, और इसी वजह और इसी की कमी होने पर क्या हाइपोकैल्शियमिया और हाइपर पैसोफोटामिया रोग हो जाता है। जब ईसीएफ की कैल्शियम में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाएगी तो उससे क्या है, हाइपर कैल्शियम और हाइपर पैसोटामिया रोग हो जाएगा आपको, जिससे मसल्स में ऐंठन, मसल्स एंड नर्वस सिस्टम में के अंदर क्या है अनावश्यक उत्तेजना हो जाती है, बिना वजह वो कॉन्ट्रैक्ट करना स्टार्ट कर देते हैं जिसमें आपकी इच्छा नहीं होती, ठीक है। या फिर आपके जो इंटरनल ऑर्गन्स होते हैं या फिर आपके जो इनवॉलेंट्री मसल्स है जो आपके ऊपर आपके को आपके ऑर्डर को नहीं फॉलो करती हैं, वो खुद से सारे काम करते हैं। जैसे कि हमारी स्मूथ मसल्स जो हैं वो टोटल इनवॉलेंट्री मसल्स में काउंट होती हैं, और वो उनके अंदर भी ऐठन, उनका कॉन्ट्रेक्शन क्या है अचानक बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपके पेट में भी दर्द वगैरह ये सब, या फिर आपके बॉडी में उनके ऐठने से जो दर्द की शिकायत होती है, तो वो ऐठन क्या है कि बिना वजह मतलब अनावश्यक उत्तेजना में जो है वो ऐठन स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। हाथ पैर में शरीर में कंपन हो जाती है, हमारे रोंगटे खड़े होने स्टार्ट हो जाते हैं, शुरू हो जाते हैं, रोंगटे खड़े होने शुरू हो जाते हैं तथा हाथ पैर ठंडे होने लगते हैं। अधिक समय तक मसल्स में संकुचन के रोग से टेटनी रोग जो है, देखिए टेटनी रोग कब होता है, जब हमारी जो मसल्स होती हैं वह एक जगह कॉन्ट्रैक्ट होकर रह जाए तो उस रोग को क्या है टेटनी रोग कहा जाता है। तो अधिक समय तक ये संकुचन रहने से क्या है कि टेटनी रोग जो है वो भी हमें हो जाता है। विटामिन डी के ग्रहण करने से क्या है इस हार्मोन ग्रहण करने से हार्मोन की कमी जो है वो पूरी की जाती है। और इसके अंदर और प्लस आपका जो नेक्स्ट है, इसके जो हार्मोन से बचपन में अगर ये आपका रोग हार्मोन्स की कमी से बचपन में अगर आपको ये रोग हो जाता है तो इसमें क्या आपके बोन जो है वो डेवलप नहीं हो पाते, और बोन डेवलप ना हो पाने की वजह से अब जो बच्चों की ग्रोथ है वो भी रुक जाती है, और हमारे जो टीथ है वो भी डेवलप नहीं हो पाते, जिससे हमारा ब्रेन भी और नेक्स्ट जो हमारा ब्रेन जो है वो भी डेवलप नहीं हो पाता। ठीक है, अगर ये रोग बच्चों में हो जाता है तो उनकी ग्रोथ रुक जाती है, उनका ब्रेन डेवलप नहीं हो पाता, वो मंदबुद्धि के रह जाते हैं, प्लस उनमें दांत जो है पूर्ण रूप से कम बचपन से ही कमजोर हो जाते हैं, कमजोर रहते हैं। ठीक, नेक्स्ट हम देखते हैं कि पैराथार्मोन हार्मोन जो है उसके ज्यादा सिक्रेशन से आ, मतलब उसके ज्यादा स्राव से क्या है, कौन कौन से रोग हो सकते हैं। पैराथार्मोन हार्मोन के ज्यादा सिक्रेट होने से क्या ऑस्टियोपोरोसिस का जो वो रोग हो जाता है, जिसमें क्या है ओसिन प्रोटीन की जो मात्रा है वह जो है आपका बढ़ जाती है और मैट्रिक्स के गल जाने से बोन कमजोर होती है। देखिए पैराथार्मिक हार्मोन के ज्यादा सिक्रेशन से जो है आपका हमारी हड्डियां और ऑस्टियोपोरोसिस का रोग हो जाता है, जिसमें ऑस्टियोपोरोसिस में क्या होता है कि आपका इसमें एक ओसिन होता है, ओसिन प्रोटीन होता है, उसकी मात्रा जो है उसके मैट्रिक्स जो है गलना स्टार्ट करते हैं, जिससे हमारी बोन्स जो है, हमारी हड्डियां जो है कमजोर हो जाती हैं और वो भंगुर टाइप की हो जाती है। और भंगुर का मतलब क्या है कि भंगुर को मैं आपको समझाना चाहूंगा यहाँ पे, भंगुर उसको कहते हैं जिसमें कि एक छोटी सी चोट पे या फिर इतनी कमजोर हो जाती है कि हल्के से प्रेशर में ही वो क्या है चूर चूर हो जाती है, बिल्कुल बिल्कुल चूरा हो जाता है उसका। आपको एक बार जैसे कि आ, कोई पत्ता होता है और वो पत्ता जो है काफी दिन तक सूखा हुआ है, बहुत सूखा हुआ पत्ता है, उसको आप दबाएंगे तो हाथ में दबाते बिल्कुल चूरा हो जाता है। तो ऐसे भंगुर के टाइप में जो है कि एक प्रकार की जो है हमारी हड्डियां हो जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं कैल्सिटोनिन हार्मोन, जो इसका सेकंड हार्मोन है हमारा <clears throat> पैट्रॉइड ग्लैंड्स का, कैल्सिटोनिन हार्मोन। कैल्सिटोनिन हार्मोन क्या है, पैराथायराइड हार्मोन के बिल्कुल अपोजिट वर्क करता है, इसके बिल्कुल उल्टे काम करता है। ये हमारी अस्थियों के विघटन मतलब उसके निर्माण में काम करता है, उसको सही जगह लगाने में, हमारे जो यूरिन है उसके कैल्शियम के उत्सर्जन में वृद्धि करता है, यूरिन के कैल्शियम के उत्सर्जन में, प्लस अस्थियों के गलने को मतलब हमारे बोन का जो गलना होता है, उसका जो भंगुर बनना होता है, उसको भी ये कम करता है। कौन कम करता है हमारा? कैल्सिटोनिन हार्मोन। ठीक है, कैल्सिटोनिन हार्मोन क्या है, ये सारे कर, करता है। प्लस इस हार्मोन से कौन कौन से रोग होते हैं, देखिए इस हार्मोन की कमी अधिकता से ब्लड में ईसीएफ में हाइपोकैल्शियम या हाइपरकैल्शियम का रोग हो जाता है। अगर ये ब्लड ज्यादा हुआ तो हाइपरकैल्शियम या हाइपर फास्फोर्मिया की स्थिति होती रहती है। तो इसमें क्या हमारे दांतों का जो निर्माण है उसके लिए कैल्शियम और फास्फोरस की कमी हो जाती है। देखिए हमारे दांत या हड्डियां किसी की बने, कैल्शियम फास्फोरस के बने होते हैं, तो उन्हीं की चीज की कमी हो जाती है अगर ये कम है तो।
ठीक है, इसकी मात्रा में, मात्रा ब्लड में एसीएफ के अधिक होने पर हाइपोकैल्शियमिया या हाइपोफॉस्फेटेमिया जैसे रोग है, जिससे बोन्स कोमल तथा टेढ़ी हो सकती है। अगर इसकी मात्रा ज्यादा है तो इससे हमारी हड्डियां जो हैं सॉफ्ट और टेढ़ी हो सकती हैं। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं हम एड्रिनल ग्लैंड। एड्रिनल ग्लैंड कहाँ पे पाए जाते हैं? सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, एड्रिनल ग्लैंड जो है हमारे किडनी जो है, किडनी जो सेम के आकार की होती है, उन किडनी के ऊपर जो है कैप के रूप में, टोपी नुमा रूप में जो है दो ये ग्लैंड्स पाए जाते हैं, इन्हें एड्रिनल ग्लैंड्स कहते हैं। <clears throat> ठीक है, ह्यूमन के किडनी के अगले सिरे पर टोपी जैसे आकार ग्रंथि होती है, उन्हें एड्रिनल ग्लैंड कहते हैं। एड्रिनल ग्लैंड का वेट जो है चार से छह ग्राम का होता है। ठीक, एड्रिनल ग्लैंड का वेट कितना होता है? चार से छह ग्राम का होता है। ये इसका आकार एक टोपी जैसा होता है और इसके इंटरनल पार्ट को एड्रिन एड्रिनल मेडुला कहते हैं और आउटर पार्ट को जो है एड्रिनल कॉर्टेक्स कहते हैं। ठीक है, इंटरनल पार्ट जो है इसका वो इसमें एड्रिनल मेडुला 10 से 20 प्रतिशत होता है और एड्रिनल कोस्टस जो है 80 से 90 प्रतिशत पाया जाता है एड्रिनल ग्लैंड्स के अंदर। ठीक है, एड्रिनल कोस्टस की हम बात करें, एड्रिनल कोस्टस जो है, एड्रिनल कोस्टल ग्लैंड का बाह्य भाग होता है एड्रिनल कोस्टस। ठीक है, और एड्रिनल कोस्टल क्या एक पीले रंग का पर्दा, पीले रंग का होता है और एड्रिनल कोस्टस सेल ऑलमोस्ट जो है पचास तरह के हार्मोन्स का सिक्रेशन करते हैं। ठीक, और इसके जो मुख्य हार्मोन्स है जिनको हमने यहाँ पे तीन भागों में बांटा है, वो हैं आपके सेक्स हार्मोन मतलब लिंग हार्मोन जिनको कहा जाता है, प्लस ग्लूकोकार्टिकॉइड्स हार्मोन्स व मिनरलोकार्टिकॉइड्स हार्मोन्स। ये तीन प्रकार के हार्मोन्स जो हैं आपके यहाँ पर। एड्रिनल कॉर्टेक्स जो है जिसका अस्सी, नब्बे से अस्सी, अस्सी से नब्बे प्रतिशत भाग जो है आपका एड्रिनल ग्लैंड का होता है, वह जो है पचास से ज्यादा हार्मोन्स होता है, जो उनमें से तीन मुख्य प्रकार के ये हार्मोन्स हैं। अब हम बात करते हैं यहाँ पे लिंग हार्मोन की अर्थात सेक्स हार्मोन्स की। एड्रिनल कॉर्टेक्स के सेल जो है स्त्री व पुरुषों में नर व मादा दोनों प्रकार के लिंग हार्मोन्स का जो है सिक्रेशन करती है यहाँ पे। अर्थात अगर हम कहें कि एड्रिनल कॉर्टेक्स के सेल जो है एक नर के अंदर एंड्रोजन का सर्वेशन कराती है और वहीं मादा में मादा में एस्ट्रोजन हार्मोन का जो है सिक्रेशन करती हैं। सामान्यतः ये लिंक्स हार्मोन मतलब सेक्स हार्मोन्स जो हैं मसल्स और हमारे जितने भी रिप्रोडक्शन सिस्टम के पार्ट हैं और वह हमारा जो यौन व्यवहार है इसके विकास को प्रेरित करता है, मतलब इसको डेवलप करता है कि हमारे जितने भी रिप्रोडक्शन सिस्टम के पार्ट हैं उनको डेवलप करेगा, उनके विकास को प्रेरित करेगा, उन, उनको बढ़ाएगा और साथ में जो यौन व्यवहार है उसको भी ये क्या है बढ़ाता है और आपका प्रेरित करता है। कौन सा हार्मोन प्रेरित करता है? ये लिंग हार्मोन जो है इसका जिम्मेवार होता है और लिंग हार्मोन ये टोटल कार्रवाई करता है। चलिए हम यहाँ नेक्स्ट आपका हार्मोन देखते हैं, ये है ग्लूकोज नियंत्रक हार्मोन भी इसको कहा जाता है।
राइट। ग्लूकोज नियंत्रक हार्मोन जो नेक्स्ट हार्मोन है, जिसको ग्लूकोकार्टिकॉइड्स हार्मोन जो है वो कहा गया कहा गया है, और इसको जो है ग्लूकोज नियंत्रक हार्मोन भी कहते हैं। ये हमारी बॉडी के अंदर क्या है, देखिए जैसे नाम से आता पता है कि ये हमारी बॉडी के अंदर ग्लूकोज का नियंत्रण करता है, ठीक। प्लस ग्लूकोज के साथ साथ फैट, प्रोटीन और इनके जो डाइजेशन <clears throat> जो इनका डाइजेशन करने का डाइजेशन का जो प्रोसेसर है उसको भी कंट्रोल में ये करता है। कार्टिसोल तथा कार्टिकोट्रेशन मुख्यतः इसके हार्मोन हैं, जिसके दो हार्मोन होते हैं जो ग्लूकोज नियंत्रण के, एक है आपका कार्टिसोल तथा दूसरा आपका हार्मोन है कॉर्टिकोट्रेशन हार्मोन, राइट। ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा कितनी होनी चाहिए, उसकी वृद्धि जो है इसी हार्मोन के ऊपर डिपेंड होती है, ठीक। आरबीसी को इंक्रीज करता है ये हार्मोन, प्लस डब्ल्यूबीसी को कम करता है। देखिए आपका जो ग्लूकोज नियंत्रक हार्मोन है वह ग्लूकोज में, ब्लड में, सॉरी आपके जो रक्त में के अंदर ग्लूकोज की जो मात्रा है उसको बढ़ाता है, आपकी आरबीसी की संख्या को बढ़ाता है और डब्ल्यूबीसी की जो संख्या होती है उसको कम करता है, और हमारे शरीर के अंदर पानी की मात्रा को भी कंट्रोल करता है, ठीक है। नेक्स्ट जो है आपका हार्मोन है, यहाँ पे हम देख रहे हैं मिनरल <coughs> मिनरेले कार्टिकॉइड्स हार्मोन। मिनरेले कार्टिकॉइड्स हार्मोन क्या है, ये आपके खनिज लवण पदार्थों के साथ जुड़ा हुआ है। मतलब जो हमारी बॉडी के अंदर खनिज लवण पदार्थों की हमें आवश्यकता पड़ती है, जैसे कि आपका जो खनिज लवण पदार्थ, जो मिनरल्स हैं जो हमारी बॉडी को स्ट्रोंग बनाते हैं, वर्क करते हैं और हेल्प करते हैं उसके रिपेयरिंग सिस्टम में, तो उसका जो है ये टोटल कंट्रोल करता है। इसका जो मुख्य हार्मोन है आपका खनिज नियंत्रण हार्मोन्स का जो मुख्य हार्मोन अब जो इसके सिक्रेशन में पाया जाता है वह है आपका एल्डोस्ट्रेशन एल्डोस्टेशन हार्मोन। एल्डोस्टेशन हार्मोन का मुख्य जो है इसका मेन हार्मोन है। इसके ये जो है लवण प्रतिरोधक, मतलब साल्ट रिटर्निंग हार्मोन्स भी इसको कहा जाता है। साल्ट रिटर्निंग, देखो साल्ट रिटर्निंग हार्मोन्स, इससे यहाँ क्वेश्चन बनता है कि साल्ट रिटर्निंग हार्मोन्स किसको कहा जाता है, तो आपके जो आंसर होगा वो होगा आपका खनिज नियंत्रण हार्मोन, मतलब मिनरेले कार्टिकॉइड्स हार्मोन जो है आपका सॉल्ट डिटेक्शन हार्मोन, जो इसका मेन हार्मोन वो है आल्डोस्टेशन हार्मोन जो है इसका मेन हार्मोन है, ठीक। वृक्क मतलब हमारी किडनी की जो भी नलिकाएं हैं, जो किडनी से आने वाली जो किडनी की हमारी <coughs> पाइप्स हैं, जो नलिकाएं हैं, जिनके द्वारा Na plus C L का ये अवशोषण कराता है, और <laughs> उसी में ही <coughs> के प्लस आयनों का जो है <coughs> सिक्रेशन करता है। <coughs> सॉरी, वृक्क नलिकाओं के द्वारा <coughs> चलिए हम यह कहते हैं कि जो किडनी की आपके जो पाइप्स होते हैं उनके द्वारा जो है ये N A plus C L का जो है ना अवशोषण कराता है, प्लस साथ में जो आपका के प्लस उसके जो आयन है उनका सिक्रेशन कराता है, कराने के जिम्मेवार यही है। नेक्स्ट हम बात करते हैं एंड्रिला मेडुला का। एंड्रिला मेडुला जो पार्ट है, एंड्रिला मेडुला का कुल पार्ट आपको पता ही है कि कितने प्रतिशत होता है। इसका कुल पार्ट क्या दस से बीस परसेंट जो है आपका एड्रिनल ग्लैंड्स के अंदर देखने को मिलता है, ठीक है। इसके इससे रिलेटेड हार्मोन्स जो हैं एम्पीप्राइन हार्मोन्स, वह <clears throat> नेरोप्राइम हार्मोन्स जो इससे सिक्रेट्स होते हैं, ठीक है। एड्रेनालिन हार्मोन्स का काम क्या क्या है, देखिए यह हार्मोन हमारी सिंपैथिक नर्वस सिस्टम से कंट्रोल में नियंत्रित होने वाली जितनी भी एक्टिविटी है उनको रेगुलेट रेगुलेट या फिर आपको नियमित करता है। सिंपैथिक नर्वस सिस्टम में आपको नर्वस सिस्टम के जो चैप्टर है उसके अंदर पढ़ा चुका हूँ। सिर्फ सिंपैथिक नर्वस सिस्टम में क्या होता है कि ये आपातकालीन स्थिति में एक्टिव होती है, जिसमें हमें सडनली हमारी बॉडी क्या है कार्य करती है और वो एक स्पीड के साथ कार्य करती है। इसके अंदर हमें पसीना भी ज़्यादा आता है, हमारी हार्ट बीट बढ़ जाती है, हमारे रेस्पिरेशन सिस्टम का जो है वो भी वर्क, लंग्स भी जो हमारे रेस्पिरेशन जो सांस श्वसन दर है वो भी हमारी बढ़ जाती है, रेस्पिरेशन रेट जो है हमारा वो भी इंक्रीज हो जाता है। तो ये <clears throat> उन्हीं क्रियाओं से होने वाली <clears throat> उन्हीं की सिंपैथिक जो नर्वस सिस्टम है उसी से होने वाली क्रिया के साथ एक्टिव होता है। <clears throat> ये इन्वर्टर इन्वॉल्वेंट मसल्स को उत्तेजित करता है, जिससे कॉन्ट्रेक्शन बढ़ता है और ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है। सेम हृदय की धड़कन, हार्ट बीट्स हमारी तेज हो जाती है, आंखें चौड़ी हो जाती है, फट जाती है, ठीक। अगर हम कहें तो एंड्रोलेनिन हार्मोन अर्थात एपिप्राइन एपिफ्राइन हार्मोन जो है आपका संकटकालीन परिस्थितियों का सामना करने के लिए हमें तैयार करता है। यह हमें किसी भी संकट का सामना करने में सक्षम बनाता है। व्यक्ति जब मानसिक रूप से डिप्रेशन में होता है तब ये हार्मोन्स क्या ज्यादा मात्रा में सिक्योर होते हैं। जब हमें गुस्सा आ रहा होता है या फिर हम किसी से डर रहे होते हैं तो हमारे शरीर के जो हाव भाव होते हैं वह जैसे हमें दिखते हैं या फिर वो जैसे दिखाता है वो ये सब कार्य यही आपका जो हार्मोन है एड्रेनालाइन एड, एड्रेनालाइन एड्रेनालिन हार्मोन जो है वो आपका ये सब भाव उत्पन्न कराता है, ठीक है। जब डॉक्टर, अगर मैं वहां पे बताऊं कि जब डॉक्टर साहब जो हमारे दांतों के डॉक्टर हैं, जो डेंटिस्ट हैं, जब वो हमारे दांत निकालते हैं, दांत निकालने में जो मसूड़े से खून आता है तो उस खून को रोकने के लिए जो है, उस ब्लड को रोकने के लिए जो है आपका इसी हार्मोन का जो एड्रेनल हार्मोन का जो यूज किया जाता है। और ये जो हार्मोन है ये हमारे आपातकालीन स्थिति में कार्य करते हैं, जिस समय हमारी <clears throat> कोई समस्या आती है, कोई डर होता है, उससे निपटने का कार्य जो है उसके सक्षम हमें ये हार्मोन बनाते हैं। नेक्स्ट जो इसका हार्मोन है वो है आपका एड्रिनल ग्रंथि के एड्रिनल मेडुला से सीक्रेट होने वाला नेक्स्ट हार्मोन है आपका नॉन एड्रिनल हार्मोन। ठीक है, नॉन एड्रेनालाइन हार्मोन क्या है? ये हार्मोन पैरासिम्पैथिक नर्व सिस्टम पे काम करता है। देखिए ब्रेन के अंदर हमने दो चीजें पढ़ी थी, सिंपैथिक नर्व सिस्टम जो आपातकालीन स्थिति में जाता है, हमारी सहायता करता है, हमें आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए तैयार करता है। वहीं आपका एक पैरासिम्पैथिक सिस्टम है जो आपातकालीन स्थिति के पश्चात हमारी बॉडी को रिलैक्स करने का काम करता है। ठीक है, तो वैसे ही इसका भी ठीक विपरीत कार्य होता है आपका एड्रेनालाइन <coughs> एड्रेनालाइन हार्मोन्स के ठीक विपरीत जो है इसका कार्य होता है नॉन एड्रेनालाइन हार्मोन्स का। ये पैरासिम्पैथिक के तौर पे काम करता है। ये हमारी इनवॉलंटरी मसल्स को रिलैक्स करता है, रुधिर दाब को कम करता है, हार्ट बीट को रिलैक्स करता है। ये टोटल कार्य जो है वही करता है जो आपका पैरासिम्पैथिक सिस्टम करता है। ठीक, अब हम बात करते हैं कि एड्रेनालाइन हार्मोन्स की कमी से होने वाले रोग। देखो इसकी कमी से होने वाले रोग भी हैं। एडिसम डिजीज, एडिसम डिजीज जो है इसकी कमी से होने वाला रोग है। इसमें क्या शरीर में क्या है कि सोडियम और वाटर की ज्यादा मात्रा में निकल जाता है और रक्तदाब भी कम हो जाता है। देखिए एडिसम डिजीज में क्या है कि हमारी बॉडी से सोडियम और पानी ज्यादा मात्रा में निकल जाएगा और हमारे जिसकी वजह से क्या हमारा ब्लड प्रेशर डाउन हो जाता है। ठीक है, हाइपोग्लोजी हाइपोग्लोसीसेमिया जो है इसकी इसका दूसरा रोग है। ये ग्लोका ग्लोकोट ग्लोकोट्रियर्स की कमी से ब्लड में ग्लूकोज की कमी हो जाती है। इसमें क्या है कि ब्लड के अंदर ग्लूकोज की कमी हो जाएगी। कार्डिंग मसल्स, ब्रेन, लीवर धीरे धीरे स्थिर हो जाती हैं, स्लो हो जाती हैं या मंद पड़ जाती हैं बिल्कुल। ठीक है, हमारा बॉडी टेम्परेचर लो हो जाता है और डाइजेस्ट सिस्टम जो डाइजेशन की जो हमारी दर होती है, उप उपापचय जो दर होती है वह भी हमारी कम हो जाती है। इस हार्मोन की कमी से जो है हाइपोग्लाइसीमिया रोग जो है हमें हो जाता है, हाइपोग्लाइसीमिया रोग। ठीक है, कोनेंस रोग जो है, कोनेंस रोग ये रोग होता है हमें खनिज कंट्रोल की वजह से जो रोग होता है वह इस होता है। इसमें क्या सोडियम और पोटेशियम की अनबैलेंस हो जाता है हमारी बॉडी में और जिससे नर्वस सिस्टम जो है वो नॉन प्रॉपरली वर्किंग करना स्टार्ट करता है, जिससे हमारे मसल्स में अकड़ हो जाती है। और कई बार क्या है ऐसी अकड़, ऐसे आपका कॉन्ट्रैक्शन होने की वजह से क्या है मनुष्य की मृत्यु भी हो सकती है। तो ये कोनेंस जो है मनुष्य की मृत्यु का भी जिम्मेवार बन सकता है। ठीक है, नेक्स्ट, अगर एड्रिनल हार्मोन्स का सिक्रेशन ज्यादा मात्रा में होता है तो कौन-कौन से रोग होते हैं? सबसे पहले रोग होगा आपका हाइपरग्लेसीमिया रोग, फिर कजिंग डिजीज और एड्रिनल जो डिजीज है आपका सिंड्रोम्स। ठीक है, एड्रीजनल सिंड्रोम्स जो है वो होंगे। हाइपरग्लाइसीमिया रोग जो है इस हार्मोन के अधिक स्रावित होने से, अधिक सिक्रेशन होने से ब्लड में शुगर की मात्रा क्या है ज्यादा बढ़ जाती है, जिससे क्या हमें डायबिटीज हो जाता है। हाइपरग्लाइसीमिया रोग क्या है डायबिटीज का मुख्य कारण है, क्योंकि इसके ज्यादा से ब्लड में शुगर की मात्रा बढ़ जाएगी और हमें डायबिटीज हो जाएगी।
कर्सिंग डिजीज क्या है कि ये असामान्य स्थानों पर वसा के जमाव से चेहरा लाल, कंधे अत्यधिक मोटे, हमारा उदर फूला हुआ हो जाता है और इसी को हम कर्सिंग डिसीज कहते हैं। स्त्रियों के चेहरे पर जैसे कि आपकी दाढ़ी आना या फिर आपके कुछ बाल उग जाना, मूछे के मूछे उग जाना, तो ये कसिंग सिंड्रोम्स के सिम्टम्स हैं या फिर उसके रोग से पीड़ित व्यक्ति होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है एंड्रोजेनिटल सिंड्रोम्स। एंड्रोजेनिटल सिंड्रोम्स क्या है? ये लड़कियों में लड़कों जैसे वाले गुण आते हैं इससे, और लड़कों में लड़कियों वाले गुण दिखाई पड़ते हैं। और इसी वजह से क्या है कि लड़कियां बांझपन की बीमारी भी हो जाती है उनके अंदर। इस हार्मोन के अत्यधिक सिक्रेशन से की स्थिति में नर में नर जननांग, मादा में नर जननांग बनने वाली संभावनाएं या आभास उत्पन्न हो जाता है और जिसे आभासी उभयलिंगता भी कहा जाता है। लड़कों में लैंगिक परिपक्वता जल्दी आ जाती है। कुछ लड़कों के स्तन जो हैं वो फूल जाते हैं, जैसे आपका महिलाओं की मादाओं के स्तन जैसे फूलते हैं वैसे स्तन जो हैं कुछ लड़कों के भी फूल जाते हैं। ठीक है, उनकी मतलब जो चेस्ट है वो चेस्ट का साइज बढ़ जाता है, वो एज लाइक ए ब्रेस्ट नजर आती है इस हार्मोन के ज्यादा होने से। और इसी स्थिति को क्या है, गाइनोसोमेस्टिया स्थिति कहा जाता है, जो आपका एड्रेनोजेनिटल सिंड्रोम्स के होने से होती है। ठीक है, नेक्स्ट हम यहाँ देखते हैं थाइमस ग्लैंड। जो हमारा नेक्स्ट ग्लैंड है वो है आपका thymus gland. Thymus gland, thymus ग्रंथि जो है श्वास नली के इधर उधर व हृदय के ठीक बीच में, मतलब इस जगह जो है, देखिए जो श्वास नली है हमारा, जो ट्रैकिया है, उस ट्रैकिया के इधर उधर या हृदय के ठीक आगे की तरफ जो है थाइमस ग्लैंड पाया जाता है। मनुष्य में यौवन अवस्था के बाद यह ग्लैंड जो है धीरे धीरे समाप्त हो जाता है और लुप्त भी हो सकता है। ठीक है, <clears throat> इससे सिक्रेट होने वाले हार्मोन, मतलब कहने का यह है कि थाइमस ग्लैंड सिर्फ तभी तक रहता है जब तक मनुष्य में यौवन अवस्था नहीं आती, ये उससे पहले कार्य करता है, उसके बाद नहीं। इससे होने वाले रोग, थाइमस ग्लैंड से होने वाले जो ग्लैंड से रोग हैं वो है आपका thymosin, thymic hormone factor T H F और लास्ट में thymic factor T F. Thymosin hormone क्या है, बच्चे में, शिशु में जो है प्रतिरक्षण तंत्र, इम्यूनिटी सिस्टम को जो है का जैसे कार्य करता है। ठीक, थाइमोसिन हार्मोन नवजात शिशु में प्रवेश जीवाणुओं को नष्ट कर देता है। जो नवजात शिशु के अंदर जो जीवाणु आते हैं, जो प्रवेश कर रहे होते हैं, उनको जो है थाइमोसिन हार्मोन क्या है, नष्ट कर देता है, समाप्त कर देता है। ठीक, यह टी लिम्फोसाइटिस, टी लिम्फोसाइटिस के प्रचुरन प्रोफेशन में आ, इन्हें अलग अलग जीवाणुओं एवं जीवाणुओं के पदार्थ जो एंटीजेंस होते हैं को नष्ट करने के लिए उन्हें उत्तेजित करता है, सिमुलेशन करता है, ठीक है। इस हार्मोन के ज्यादा होने से जीव में उपापचय की क्रियाएं जो हैं उनमें बाधाएं उत्पन्न होती हैं, उपापचय की क्रियाओं में जो है बाधा उत्पन्न होती है और कभी-कभी इसकी वजह से क्या है, जीव की मृत्यु भी हो सकती है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या है कि आपका जो ये हार्मोन है थाइमोसिन जो हार्मोन है, इसकी वजह से क्या होता है कि हार्मोन से हमारे जो उप-, उपापचय है उसके अंदर क्या है बाधा उत्पन्न हो जाती है और जिससे क्या है जीव की मृत्यु हो सकती है। शिशु में क्या है टी लिम्फोसाइट सेल्स बनते हैं और जो लिम्फा गांठ, जो लिम्फा गांठ होती है या प्लीहा होती है, स्प्लीन के होते हैं, या फिर पेपर पे, पेयर पेजेस में ये पहुंचती हैं, ठीक है। जो सेल्स होते हैं वो तो लिम्फा गांठ <coughs> लिम्फा गांठ में होंगे, स्प्लीन में होंगे या फिर पेयर पेचेस में होंगे, ठीक। नेक्स्ट जो हम देखते हैं हमारा जो सबसे मेन है वो है आपका पेनियल बॉडी। मेन तो ये सभी ग्लैंड्स हैं हमारे। नेक्स्ट जो हमारा मेन आ रहा है वो है आपका पीनियल बॉडी। पीनियल बॉडी क्या है कि हमारे ब्रेन के अंदर होता है। देखिए जैसे कि आपका पेट्रोल ग्लैंड हमारे ब्रेन में था, ठीक पीनियल बॉडी भी जो है पेट्रोल ग्लैंड के ठीक पीछे की तरफ जो हमारा ब्रेन है ये आपका, या फिर हम कहेंगे थैलेमस के बैक साइड में आपका सेलिब्रम के ऊपर के हिस्से में क्या है आपका एक <clears throat> हमारी ग्लैंड होती है, वह पीनियल बॉडी होती है। ये ग्रंथि मस्तिष्क के गोलार्ध में के तीसरे वेंट्रिकल के पास थैलेमस से निकले एक तंतु के वृत्तांत पे स्थित होती है, ठीक है। ये छोटी सी सफेद रंग की जो है ना एक एक चपटी सी एक्रोमा ग्रंथि होती है, छोटी सी सफेद रंग की, इसके चारों तरफ पिया मैटर की परत चढ़ी होती है। पीनियल ग्लैंड क्या है, मिलेटिन नामक हार्मोन को सिक्रेट करती है। मिलेटोनिन नामक हार्मोन जो है वो सिक्रेशन होता है आपका पीनियल ग्लैंड से, जो मंद धीम, मंद प्रकाश में, धीमे प्रकाश में जो है आपका अत्यधिक मात्रा में सिक्रेशन होगा और लाइट में क्या है कम मात्रा में सिक्रेशन होगा। और इसी के सिक्रेशन की वजह से क्या है कि जहां पर आपका, जिस जगह आपका लाइट होता है या फिर प्रकाश ज्यादा होता है, गर्मी ज्यादा होती है, वहां के लोगों के जो आपका सेक्स के प्रति जो भावना होती है वो ज्यादा होती है, और जहाँ पे इसकी मात्रा कम होती है या फिर अंधेरा ज्यादा होता है तो वहां पे सेक्स के प्रति भावना कम होती है। और मानव शरीर में यह कार्य दिन रात्रि के मिला के पूरा किया जाता है, ठीक है। इससे इससे स्रावित होने वाले हार्मोन क्या है, मेलाटोनिन हार्मोन जो है इससे स्रावित होता है, ठीक है। मेलाटोनिन हार्मोन का कार्य क्या होता है, देखिए मेलाटोनिन हार्मोन मैंने आपको बताया था कि मेलाटोनिन हार्मोन कब बनता है आपका, रात में ज्यादा बनेगा और दिन में आपके कम बनेगा, ठीक। तो यहाँ पे मेलाटोनिन हार्मोन का काम क्या है कि मुख्य का लैंगिक विकास को अवरुद्ध करता है। जो हमारा लैंगिक विकास है, जो हमारा प्रोडक्शन सिस्टम से रिलेटेड, डेवलपमेंट से रिलेटेड या प्रोडक्शन के जो हमारे ग्लैंड्स हैं जो हेल्प करते हैं, उनके जो है ना <clears throat> उनके उसमें ये प्रॉब्लम क्रिएट करता है, ठीक है। ये इसके विकास के आचरण को सूर्य प्रकाश की विभिन्नता के अनुसार कंट्रोल करके करता है। लैंगिक एक जैव घड़ी का कार्य करती है, मतलब सूर्य के प्रकाश जैसे कि आपको रात में नहीं होता तो ये बढ़ जाता है और दिन में होता तो घट जाता है, तो वैसे लैंगिक एक जैव घड़ी का कार्य करती है, क्योंकि ये ग्रंथि तेज प्रकाश में कम स्रवण करती है और नाइट में अत्यधिक ज्यादा सिक्रेशन करती है। इसका मुख्य कार्य हमारे लैंगिक विकास के रोकना तथा बाधित करना होता है। मानव की 10 वर्ष की आयु के बाद पेनियल ग्लैंड नष्ट होने लगती है और इसमें कैल्शियम लवणों का कण जो है वो जमा होने लगते हैं, जिससे हम मस्तिष्क का रेत भी कहा जाता है। तभी तो आपका जो एक हमारी जो बॉडी एक अडल्ट एज आती है वो आफ्टर 14 ईयर मेल्स में आती है और आपका फीमेल्स में जो है आपके 12 के बाद आती है, क्योंकि जो आपके हमारे पीनियल ग्लैंड है वो हमारे जो जनन अंगों के विकास है, डेवलप है, इनको रोक के रखता है। और वो कैसे रोकता है भाई, रात होती है तो वो ज़्यादा बढ़ जाता है और दिन में वो कम हो जाता है, ठीक है। चलिए हम नेक्स्ट पढ़ते हैं। हमारा इंपॉर्टेंट जो सबसे ग्लैंड है वो है आपका पेनक्रियाज। पेनक्रियाज जो है दो तरह का ग्लैंड है, ये एक एक्सोक्राइन ग्लैंड भी है और आपका एंडोक्राइन ग्लैंड भी है, ठीक है। मिक्स ग्लैंड ग्रंथि क्या है, पेनक्रियाज को यहाँ पे कहा जाता है, क्योंकि पेनक्रियाज का आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर भी काम करता है और आपका एंडोक्राइन सिस्टम के काम भी करता है। ये हार्मोन्स भी प्रोड्यूस करेगा और ये एंजाइम भी प्रोड्यूस करेगा। पेनक्रियाज दोनों प्रोड्यूस करता है और ये सबसे बड़ी, सबसे लार्जेस्ट ग्रंथि है मिक्स ग्लैंड में। ह्यूमन मिक्स ग्लैंड के अंदर सबसे लार्जेस्ट ग्रंथि जो है पेनक्रियाज की कही जाती है, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं कि पेनक्रियाज का काम क्या है। देखिए पेनक्रियाज क्या इंसुलिन को प्रोड्यूस करता है, इंसुलिन नामक हार्मोन जो है वो प्रोड्यूस करता है, जिसका काम होता है ब्लड के अंदर शुगर की मात्रा को कंट्रोल करना। अगर यहाँ पे हम कहें कि इंसुलिन कम मात्रा में प्रोड्यूस हो रहा है तो हमारा जो ब्लड के अंदर शुगर की मात्रा जो है वो बढ़ जाएगी, और वहीं अगर हम कहें कि इंसुलिन ज्यादा मात्रा में प्रोड्यूस हो रहा है तो भी जो है शुगर, शुगर की मात्रा कम हो जाएगी। तो हमारे जो ब्लड शुगर बढ़ता है या घटता है, जो भी हमारे बॉडी के अंदर शुगर की हमें प्रॉब्लम होती है, डायबिटीज की जो प्रॉब्लम होती है, वो मेन प्रॉब्लम कहाँ से होती है, वो होती है हमारी मेन प्रॉब्लम पेनक्रियाज से। पेनक्रियाज जो हार्मोन प्रोड्यूस कर रहा है उसकी मात्रा कम होना या ज्यादा होना, उसी की वजह से क्या है कि हमारा जो शुगर है वो बढ़ता है और ये गिरता है। इसीलिए जो है हमें डॉक्टर क्या है शुगर कम होने पे ज्यादा खाने की एडवाइस करता है, और शुगर कम होने पे क्या है, सॉरी शुगर बढ़ने पे क्या है कि मीठा कम खाने की एडवाइस करता है। तो दोनों तरीकों में ये हमें मीठा खाने की एडवाइस जो है डॉक्टर द्वारा दी जाती है, क्योंकि पेनक्रियाज क्या अपना इंसुलिन जो प्रोड्यूस नहीं कर पाता। और आज तक एंड पेनक्रियाज को रिपेयर करने की या दोबारा स्टिमुलेशन के प्रति प्रेरित करने की, मतलब वो दोबारा सर्वित करे, जो भी हार्मोन्स है उसको बंद ना करे, उसको रोके ना, तो उसकी रिलेटेड तो अभी मेडिसिन जो है यहाँ पे बनी नहीं है, परंतु जो डॉक्टर से हैं हमें एडवाइस देते रहते हैं। इसीलिए मैं कहता हूँ कि आपको पेनक्रियाज का जो स्पेशली ध्यान रखना है और हमें जो अपने खाना है उसको एक फिक्स टाइम में रखना है, ताकि हमारा जो लीवर है उसको ज़्यादा वर्कलोड ना पड़े, स्टमक को ज़्यादा काम ना करना पड़े और पेनक्रियाज को जो उतना काम के लिए वो बने वो उतना वही करें। ये नहीं कि हमें हर थोड़ी थोड़ी देर के बाद हम पेट भर खाते जा रहे हैं तो हमारा पचाने में कम लगे। क्योंकि मैंने डाइजेस्टम के चैप्टर में आपको बताया था कि हमारे डाइजेस्टम फूड जो है स्टमक के अंदर चार घंटे तो रुकते रुकता है, कम से कम चार घंटे तो वो रुकेगा ही रुकेगा। चार घंटे एक फूड ऑलरेडी पड़ा हुआ है, वो चार घंटे के बाद स्टमक खाली करेगा उसको, रेंट पे चढ़ा हुआ है वो स्टमक का कमरा चार घंटे के लिए, और वहीं आप उसको दूसरा भी लेके आ रहे हो, तो वर्कलोड तो बढ़ जाएगा, जिससे क्या है हमारे जो सिस्टम है डाइजेस्टिव उसमें हमारे कब्ज की स्थिति बन जाती है, कई बार हमारा पेट खराब होता है, गैस्ट्रिक की स्थिति बन जाती है, कई बार हमें खट्टी डकारें आने लगती हैं। तो इसका सब रीजन यही है कि हमारे जो फूड का बैलेंस है वो मेंटेन नहीं है, उनका टाइमिंग मेन नहीं है। तो इसलिए हमें ये ध्यान रखना है कि हमें अपने टाइम पे खाना पीना है, जिसके हमारे जो इंटरनल पार्ट्स हैं वो भी सेफ रहें और अच्छे से काम करें। ठीक है, पेनक्रियास के सबसे <clears throat> मेन इंपॉर्टेंट है कि पेनक्रियास से एक बार आपका डायबिटीज हो गई तो आपको पता ही है डायबिटीज कभी जाती नहीं है, इंसान को लेके जाती है। और डायबिटीज की से भी कितनी बीमारियां हो जाती है, हमारी हड्डियां भी गलनी स्टार्ट होती हैं, स्किन भी गलनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है, टुकड़े टुकड़े होने स्टार्ट हो जाते हैं हमारे हड्डियों के। तो ये सब इतनी भयानक बीमारी का क्या करना है, तो इसलिए ध्यान रख लो। चलिए हम देखते हैं कि पेनक्रियास आपका ब्लड शुगर को जो रेगुलेट करती है, ठीक है, इससे कौन कौन से हार्मोन सिक्रेट होते हैं। देखो इंसुलिन तो मेन होता ही होता है, साथ में ग्लाइकोजन भी होता है, सोमेस्टोसिन भी होता है एंड पेनक्रियाटिक पॉलीपेप्टाइड नाम का हार्मोन जो है वो भी सिक्रेट होते हैं पेनक्रियास से। ठीक है, चलिए जी नेक्स्ट हम देखते हैं ओवेरी। ओवेरी क्या है? देखिए ओवेरी क्या है, फीमेल्स के अंदर मिलने वाले अंडे हैं जो कि हमें <clears throat> रिप्रोडक्शन सिस्टम में हेल्प करते हैं। ठीक है, ओवेरी से <clears throat> कौन कौन से आपका हार्मोन सिक्रेट होते हैं? ओवेरी से सिक्रेट होता है estrogen hormone, testosterone hormone and progesterone hormone. ठीक है, ये काम कैसे कर सकते हैं? देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन की। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन क्या है? Produce by ovary and adrenal gland. देखिए टेस्टोस्टेरोन हार्मोन क्या है, ओवेरी और एड्रिनल ग्लैंड दोनों के मिलने से क्या है, प्रोड्यूस किया जाता है और ये डायरेक्टली ब्लड में छोड़ दिया जाता है। ठीक है, यही हम बात कर रहे हैं एस्ट्रोजन हार्मोन की। एस्ट्रोजन हार्मोन्स क्या है, रिस्पॉन्सिबल होता है सेकेंडरी सेक्स कैरेक्टर के लिए। ठीक, फॉर फीमेल के प्यूबर्टी पीरियड के बाद ये जो है ज्यादा एक्टिव होता है, मतलब उसका जो प्यूबर्टी एक आपका एक आपका जो प्यूबर्टी एज आती है, एडोलसेंस जो एज आती है, उस एज में क्या है ये ज्यादा एक्टिव हो जाता है <coughs> बारह साल के बाद।
जो आपका अडल्ट वयस्क होने से के बाद के आपके 12 से 18 साल की पीरियड में जो छः, छः साल का जो काल होता है उस काल में जाए जब फीमेल का है मेंस्ट्रुएशन की जो प्रक्रिया है उसमें फीमेल में स्टार्ट होती है। 12 साल के बाद फीमेल को मासिक धर्म आना स्टार्ट हो जाता है आ, स्त्री स्त्री में, तो उसका मासिक धर्म का मेन रीजन होता है आपका टेस्टोजन का बनना। टेस्टोजन जो है मेन हार्मोन्स रहते हैं जो मासिक धर्म के लिए जिम्मेदार होते हैं। वहीं आपका जो है सॉरी एस्ट्रोजन जो है इसके लिए जिम्मेदार होता है मेंस्ट्रुएशन के, सॉरी टेस्ट्रोजन एस्ट्रोजन जो जिम्मेदार होता है आपका मेंस्ट्रुएशन के लिए, मेंस्ट्रुएशन। और ये 12 साल के बाद प्यूबर्टी एज के बाद जो है एक्टिव होता है और यही जिम्मेवार होता है हमारे रिप्रोडक्शन के ऑर्गन्स को उसके में आपका मैच्योर करने के लिए, उसे तैयार बनाने में, ठीक है। प्रोजेस्टिन जो हार्मोन्स है वो प्रिपेयर करता है यूथरस को आपका इस काबिल बनाने के लिए कि वो प्रेगनेंसी का जो प्रक्रिया है उसको पूरी कर सके, उसके लोकेशन, उसके जो आपका प्रेगनेंसी में जो भी आ, उसके जो फंक्शंस हैं उन सबको तैयार करता है। और oestrogen by production menstrual circle cycle change, और जब कोई लेडी प्रेग्नेंट हो जाती है तो एस्ट्रोजन के साथ मिलकर ये उसका मेंस्ट्रुएशन का सर्कल है वो भी चेंज करता है। और आपको पता है कि कुछ टाइम के बाद आपका जो है मेंस्ट्रुएशन, आपका जो प्रॉब्लम्स होती है, जो आपका मासिक धर्म होता है वो प्रेगनेंसी में जो है रुक जाता है, तो उसका मेन रीजन यही होता है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए, हम छोटे शब्दों में समझें कि ओवेरी क्या है, एक अंडा होता है फीमेल के अंदर जो पाया जाता है, जो रिप्रोडक्शन सिस्टम में हेल्प करता है। और ओवेरी की वजह से क्या है कि मेंस्ट्रुएशन के लिए जिम्मेवार होता है, क्योंकि ओवेरी की वजह से मेंस्ट्रुएशन आपका जो है मासिक धर्म जो है वो चलता है, और ओवेरी की वजह से ही जो है रिप्रोडक्शन सिस्टम जो है प्रजनन तंत्र जो है वो कार्य करता है। एक प्रजनन योग्य जो है एक मादा जो है वो बनती है ओवेरी की वजह से। तो ओवेरी में तीन आपके जो हार्मोन्स प्रोड्यूस होते हैं वो होता है आपका टेस्ट्रोजन, एंड्रोजन एंड प्रोगेस्ट्रॉन। ये तीनों हार्मोन होते हैं, जिसमें टेस्ट्रोजन क्या है ब्लड के साथ आपका जो <clears throat> टेस्ट्रोजन हार्मोन्स जो है आपके पेटल ग्लैंड, आपका <clears throat> एड्रिनल ग्लैंड के साथ मिलकर सीधा ब्लड में छोड़ दिया जाता है। टेस्टोस्टेरोन हार्मोन जो प्रोड्यूस करती है ओवेरी, वो एड्रिनल ग्लैंड से मिलकर सीधा ब्लड में आपको छोड़ दिया जाता है। एंड्रोजन हार्मोन्स क्या है आपके मेंस्ट्रुएशन और के लिए आपका जो है और प्रिपेयर मैच्योर फंक्शन करने के लिए कि जिसमें आपका फंक्शन मैच्योर होता है तो उसके लिए क्या है ये तैयार करती है आपकी, ठीक। और नेक्स्ट हम बात करते हैं कि और आपका जो प्रेगनेंसी हार्मोन है वो लास्ट में आपका मादा को तैयार करता है प्रेगनेंसी के लिए, और उसके टाइम में वो आपका एंड्रोजन के साथ मिलके आपका मासिक धर्म जो है उसको भी थोड़ा समय उसका बदल देता है ताकि <coughs> उस समय प्रॉब्लम ना हो। अब बात करते हैं हम ह्यूमन मेन मेन हार्मोन की। अब हम बात करते हैं यहाँ पे टेस्टिस की हम बात कर रहे हैं, जो आपका ये क्या है, मेल रिप्रोडक्शन सिस्टम ग्लैंड है और इसको ग्लैंड भी कहा जाता है। ये मेल के अंदर रिप्रोडक्शन सिस्टम का काम करता है। टेस्टिस क्या हमारे स्पर्म बनाने का काम करता है, प्लस साथ में ये टेस्टोस्टेरोन के लिए भी जिम्मेवार है, ठीक है। टेस्टिस की वजह से क्या है कि स्पर्म बनता है और <coughs> प्यूट्रिल रिट्रीजिंग हार्मोन्स जो ये स्पर्म प्रोडक्शन को कंट्रोल करता है। और इससे क्या है कि आ, जब स्पर्म मादा में जाता है तो आपका जो है वहां पे अंडे बनते हैं और उससे क्या है आपका प्रजनन क्रिया में कार्य पूर्ण होता है। तो इसको हम कहेंगे कि टेस्टिस से कौन कौन से हार्मोन आपके प्रोड्यूस है। टेस्टिस से जो है तो आपका स्पर्म प्रोड्यूस होता है, प्लस आपका टेस्टोस्टेरोन प्रोड्यूस होता है, ठीक है। इस तो चलिए यहाँ पे अभी क्लियर होता है ये हमारा एंडोक्राइन का जो आज की क्लास थी वो हमारी समाप्त होती है। बाकी इस क्लास से रिलेटेड जो टॉपिक आपको लगता है कि इस क्लास में होना चाहिए था वो आप हमारे हमें बताएं। जैसे कि लास्ट आपने बताया था टॉपिक के लिए कि जो लास्ट प्रीवियस टॉपिक में था उसको मैंने समझाया नहीं आपको, मैंने बताया था कार्डियक आउटपुट के लिए, स्ट्रोक वॉल्यूम के लिए, और नोट्स में भी था। तो चलिए मैंने आपको आज बता भी दिया। तो ऐसे ही आप हमारे साथ में समस्या जो है वो शेयर कीजिए, अपने डाउट शेयर कीजिए। मैं नेक्स्ट वीडियो में या फिर आपका आपके चैट के या फिर कमेंट्स के द्वारा जो आपके प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करूंगा, ठीक है। ऐसे ही आप हमारे साथ बने रहिए, जुड़े रहिए और अपनी तैयारी लगन के साथ करते रहिए, क्योंकि हमें टीजीटी टीचर बनने से अब कोई नहीं रोक सकता। एक मार्ग हमारे पास है, एक मार्गदर्शक आपके पास है, एवं दृढ़ शक्ति आपके पास है, दृढ़ निश्चय आपके पास है। तो आपको जुटे रहना है, लगे रहना है हिम्मत के साथ और अपनी मंजिल पे पहुंचना है। चलिए गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार। स्टार्ट। टेस्टिस हार्मोन जो है आपका, टेस्टिस हार्मोन जो मेल प्रोडक्शन सिस्टम का आपका ग्लैंड का है, ये <clears throat> हमारे जो अंडे होते हैं, जो टेस्टिस जो होते हैं वो स्पर्म और आपका जो हार्मोन टेस्टोस्टेरोन जो हार्मोन है वो प्रोड्यूस करते हैं और ये हमारे रिप्रोडक्शन सिस्टम के अंदर जो है यूटिलाइज होते हैं, का, काम में आते हैं। मेल एक रिप्रोडक्शन सिस्टम का एक पार्ट है, ठीक है। चलिए यहाँ तक था हमारा आपका आज का एंडोक्राइन सिस्टम, जिसमें हमने अपने ग्लैंड्स यहाँ पे पढ़े और उन ग्लैंड्स के जो सर्विस सिक्रेट होने वाले हार्मोन्स में हमने यहाँ पे पढ़े। तो मैं आपको बता देता हूँ कि नेक्स्ट एक पॉइंट था जो आपका आ, कि आयोडीन की कमी से कौन सा रोग होता है। आयोडीन की कमी से यहाँ पे जो रोग होता है वो घेंघा रोग होता है। और मैं आपको बताना चाहूंगा कि आयोडीन प्रतिदिन हमें कितनी मात्रा में लेना चाहिए। तो आयोडीन जो है वो प्रतिदिन हम कितनी मात्रा में ले सकते हैं? आयोडीन 100 से 200 माइक्रोन। देखिए यहां ना ग्राम है ना कुछ है। आयोडीन जो है Iodine per day 100 to 200 micro microgram, 100 to 100 microgram per day हमें लेना चाहिए। ठीक है, ये क्वेश्चन आपसे बोर्ड कभी पूछ सक पूछ लेता है कि कितनी आयोडीन की मात्रा डेली एक नॉर्मल पीपल को, एक हेल्दी पीपल को कितने आयोडीन की मात्रा की डेली रिक्वायरमेंट है, ताकि उसको आयोडीन कमी से होने वाले जो रोग हैं, जैसे आपके टी फोर है, टी थ्री है, दोनों जो बीमारियां होती है वो आयोडीन की कमी से होती हैं। इसकी कमी से, आयोडीन की कमी से कौन कौन से रोग होते हैं? टी फोर और टी थ्री की जो बीमारियां हैं वो आयोडीन की कमी से होती हैं। जैसे कि आपकी जनता की जो आपकी कनेक्टिविटी की जो रोग है वो आपका टी फोर की कमी से होती है। ठीक है, वहीं अगर हम बात करें मिक्सीडीमिया का रोग टी फोर से होता है, घेंगा टी फोर आयोडीन की कमी से होता है। आयोडीन की कमी से जो मेन रोग है वो आपका घेंगा है। वहीं आपका जो है आपका मिक्सीडीमिया रोग प्लस आपका जड़ मानवता रोग जो है वो भी आयोडीन की कमी से होता है। तो यहाँ पे आप ध्यान रखें कि आयोडीन का डेली डोज हमारा कितना है, 100 टू 200 माइक्रोग्राम आयोडीन का डेली डोज जो है वो है आपके खाने में पूरे दिन में इतना आयोडीन होना चाहिए। ठीक है क्लास, ठीक है गाइज, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास में। आप सभी मेरे साथ जुड़े रहिए, अपने डाउट्स, अपने जो आपके जो क्वेश्चंस है वो हमारे साथ शेयर कीजिए। मैं आपके डाउट्स वीडियो में या फिर कमेंट्स के द्वारा जो है कंप्लीट आपका सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड करूंगा। प्लस साथ में हम यहाँ पे पीडीएफ नोट्स जो आपको प्रोवाइड कर रहे हैं और <clears throat> साथ के साथ आपके जो क्वेश्चंस है वो भी आप हमें भेजते रहिए और अपने रिव्यूज देते रहिए और जुड़े रहिए हमारे साथ। जय हिंद, जय भारत।